जुलाई का मन्त हो चुका है शुरू और इस वीडियो में आज हम बात करेंगे 5 बड़ी मुवीज के बारे में जो जुलाई के महिने में रिलीज होने वाली है बात करें पिछले महिने जून की तो आदी पुरुष जिसे इस साल की सबसे बड़ी और हिट मुवी मानी जा रही थी उसने भी लोगों को काफे निराश किया वहीं दूसरी तरफ जरा हटके जरा बचके और सत्य प्रेम की कथा जैसी मुवीज अभी भी थीटर्स में लगी हुई हैं और लोगों को पसंद भी आ रही हैं तो अब देखते हैं कि जुलाई का महिना कैसा रहता है आने वाली मुवीज के लिए इस महिने बॉलिवुड की तरफ से दो बड़ी मुवीज रिलीज हो रहे हैं एक रौकी और रानी की प्रेम कहानी और दूसरा बवाल इन मुवीज के बारे में तो आप जानते ही होंगी लेकिन इसके अलावा भी कुछ ऐसी मुवीज हैं जो जुलाई के महिने में रिलीज होने वाली हैं नमबर पांच पर है तारला तारला एक बाइपिक मुवी है जो इंडिन फूड राइटर और शेफ तारला दलाल के लाइप के उपर बेस्ट है गुमा कुरैशी फिल्म के लीड रोल में है और वो तारला दलाल के किड़ार में नज़र आएंगी तारला के पती के रोल में आपको शरीब हाश्मी नज़र आएंगे तारला एक सिंपल सी फामिली ड्रामा स्टोडी को दिखाती है यह मुवी आपको तारला दलाल की पूरी ज़र्नी दिखाएगी कि कैसे वो एक सिंपल हाउस वाइप से एक फिमस शेप बनती है अकि क्या है फिल्म में यह तो उसके रिलीज होने के बाद ही पता लएगा तो मुवी साथ जुलाई को जी फाइब पे रिलीज होने वाली है नमबर चार पे आती है मुवी ब्लाइंड यह एक क्राइम थ्रेलर फिल्म है जो रिमेक है सेम नीम के कॉरियन मुवी का जो 2011 में आई थी कॉरियन फिल्म ब्लाइंड एक बहुत बड़िया मुवी है जिसका रिमेक चाइना और जापान में भी बना है साउथ की बात करें तो तामिल में भी इसका रिमेक अल्रेडी बन चुका है जिसमें 99 लीड रोल में थी तो अब इसका रिमेक बॉलिवुड में भी बन रहा है जिसके लीड रोल में है सोनम कपूर हाला कि ये फिल्म फेबरी 2021 में ही बन कर तैयार हो गई थी लेकिन कुछ रीजन्स की वज़़ से इसे रिलीज नहीं किया गया लेकिन फाइनली अब ये मूवी इस महीने रिलीज होने वाली है पहले तो ये मूवी थीटर्स में आने वाली थी लेकिन अब इसे OTT पे लाया जाएगा त्रेलर में इस मूवी के उतना दम नहीं है जितना एक्चली एक क्राइम त्रेलर में होना चाहिए बागी तो मूवी देखकर ही समझाएगा कि ये ओरिजनल के कितने करीब है तो नम कपूर की ये मूवी साथ जुलाई को जियो सिनमा पे रिलीज होगी नमबर तीन पे है मूवी नियत नियत का ट्रेलर कुछ दिन पहले ही आया है और ये लोगों को काफी जादा पसंद आ रहा है क्योंकि ट्रेलर देखकर स्टोरी अक्चली अपीलिंग लग रही है स्टोरी गूमती है एक मुर्डर के इर्दगीर जिसका शक कई लोगों पे है मूवी में है विद्या बालन एक जासूस के रोल में जो इस मुर्डर मिस्ट्री को सुलजाने की कोशिश में लगी है ट्रेलर तो देखो अच्छा लग रहा है और विद्या बालन भी काफी टाइम बात बड़े परदी पर दिखेंगी तो देखते हैं साज जुलाई को थीटर्स में ये रिलीज हो रही मूवी नियत लोगों को कितना इंप्रस करती है मेरा राव सी बी आई मिस्टर कपूर ने स्यूसाइड नहीं किया है उनका मार्डर हुए नमबर चार पे आती है मूवी बवाल मूवी कैसी है क्या है इस बारे में तो बताना मुश्किल है क्योंकि ना तो इस मूवी का कोई टीजर आया है और ना ही कोई ट्रेलर बस एक पोस्टर आया है पोस्टर को अगर गौर से देखो तो नीचे एफिल टावर और वार के कुछ सीन्स दिखाए गए हैं और उपर वरुन धवन और जानवी कपूर रोमेंटिक पोज में दिख रहे हैं यह एक पीरिड रोमेंटिक ड्रामा मूवी होने वाली है जिसे नितेश दिवारी ने डिरेक्ट किया है यह मूवी आपको अमजन फ्राइम पे देखने को मिल जाएगी और पहले नमर व्यात ही है मूवी रॉकी और रानी की प्रेम कहानी करन जोहर डारेक्टिड रॉकी और रानी की प्रेम कहानी एक फैमली कॉमेडी ड्रामा मूवी है करन जोहर की फिल्म है तो आप अंदाजाल लगाई सकते हो कि यह कितनी खास होगी करन जोहर ने कुछ-कुछ होता है कभी खुशी कभी गम, कभी अलवीदा ना कहना जैसी बड़ी और ब्लॉक बस्टर मूवी को डिरेक्ट किया है इस मूवी का टीजर भी के लोगों को काफी जादा पसंद आया था ये एक मल्टी स्टालर मूवी होने वाली है रनवीर सिंग, आलिया भट, शबाना आजमी, धर्मेंदर, जया बच्चन, रॉनित रोज जैसे बड़े कलाकर इसमें आपको देखने को मिलेंगे इस मूवी का एक गाना तुम क्या मिलेवी लोगों को काफी जादा पसंद आया मूवी के ट्रेलर को तो लोगों ने इतना जबर्दस रस्पॉंस दिया है ये मूवी अठाई जुलाई को थीटर्स में रिलीज होने वाली है और परसनली आम वेरी एक्साइटेड फॉर दिस मूवी तो ये थी पाच वो मूवी जो इस महिने रिलीज होने वाली है